हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं Rahul Jain आप सबका फिर से वेलकम करता हूँ एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आप सब जानते हैं, हम कुछ रीजनिंग की, मैथ की, इंग्लिश की भी वीडियो हम लेके आ रहे हैं आज, क्योंकि हमारा ये बैच लगातार टारगेट कर रहा है CUET and NTSE की प्रैक्टिस के लिए। तो NTSE और CUET दोनों की प्रैक्टिस के लिए हमें बहुत ज़रूरी है स्पॉट द एरर एक वो होता है, टॉपिक होता है जिसमें से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं कि ग्रामेटिकल वे में हम कितना स्ट्रॉन्ग हैं। तो आज मैं उसकी वीडियो लेके आया हूँ जिसमें कुछ हम टारगेट करेंगे प्रीपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन। हम देखेंगे कि प्रीपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन को किस तरह से आ, क्या इनमें प्रॉब्लम होती है और क्यों हम नहीं कर पाते हैं। तो आप कॉपी पेन उठा लीजिए और ढंग से वीडियो को पूरा देखिए कि क्या तरीके होते हैं इनको क्वेश्चन को करने के। जैसे पहला क्वेश्चन है, my left leg has just been operated by the surgeon in a big hospital. अगर आपको पता हो तो कि ऑपरेटेड के साथ कभी भी बाय नहीं आता, ऑपरेटेड ऑन आता है। ऑपरेटेड ऑन एक प्रपोजिशन है। अगर किसी भी चीज़ का ऑपरेशन होता है तो ऑपरेटेड ऑन के उस पर होती है, तो इसका मतलब इसमें बाय रॉन्ग प्रपोजिशन है, तो इसका आंसर आएगा ऑपरेटेड ऑन, ऑप्शन डी आएगा इसका आंसर। इसके अंदर, इस पार्ट के अंदर एक एरर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। When this was searched it was found and the young servant searched for आता है बेटा। सर्च्ड कभी भी, सर्च्ड एक प्रपोजिशन है जो कभी भी अकेले यूज नहीं हो सकती है, इसके साथ हमें कुछ ना कुछ लगाना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे सर्च्ड फॉर आता है। तो इस वाले पार्ट पे ये वाली मिस्टेक है, ऑप्शन बी में सर्च्ड फॉर आएगा इसमें। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। In some ways the Diwali festival corresponds with Christmas which is celebrated with enthusiasm by Christians. Corresponds to आता है, करस्पॉन्ड्स के साथ विद नहीं आता, करस्पॉन्ड्स के साथ टू आता है, तो यहाँ पे मिस्टेक है। Corresponds to the Christmas which is celebrated with enthusiasm and ये, तो इसका ऑप्शन बी होगा हमारे हिसाब से। I am happy for tomorrow is a holiday आएगा बेटा यहाँ पे। हम बोलते हैं ना today is a holiday, tomorrow is a holiday, तो ये यहाँ पे एक इंडेफिनिट आर्टिकल जो मिसिंग है, तो टुमारो इज ए हॉलीडे आता है हमेशा। इंडेफिनिट आर्टिकल मिसिंग था इस वाले में, तो इसका आंसर ये वाला होगा। 100 children possibly more have died of cholera आता है, ये प्रपोजिशन की मिस्टेक है यहाँ पे भी। यहाँ पे डाइड के बाद ऑफ आता है, फोर नहीं आता कभी भी। डाइड ऑफ कॉलेरा, डाइड के साथ प्रपोजिशन तो मैं याद रख रही है कि डाइड के साथ ऑफ आता है, तो इस वाले में डाइड ऑफ कॉलेरा इस वाले पार्ट में मिस्टेक होगी।
Mahatma Gandhi taught by both precept and example that untouchability is a major sin. Sin के बाद बेटा अगेंस्ट आता है, सिन अगेंस्ट, तो यहाँ पे ये वाली मिस्टेक है, इस वाले में ये आएगा against God and man, against God and man. Sin against God आता है, सिन बिफोर गॉड, भगवान के सामने का मतलब ये नहीं है, उसमें के सामने के लिए हम अगेंस्ट का यूज करते हैं। हम Rakesh Sharma the Indian space hero is much sought after by college students and is invited for various functions at which he invited on आता है। हम किसी को इनवाइटेड, जैसे हम बोलते हैं he is invited on dinner, तो बिल्कुल फॉर तो आता ही नहीं, कभी भी ऑन आता है। He is invited on dinner या he is invited on a trip, तो इनवाइटेड के साथ ऑन आता है, तो ये वाली इसमें मिस्टेक थी, इनवाइटेड ऑन आएगा, तो ऑप्शन बी इसका रॉन्ग था। My sister bought a bright sari, she preferred it. अच्छा, एक बिल्कुल यहाँ पे तो बहुत बड़ी मिस्टेक है, प्रेफर के साथ हमेशा टू आता है, ये तुम्हें याद रखना है। She prefers tea to coffee, over coffee या देन कॉफी नहीं आता, she prefers tea to coffee आता है, तो प्रेफर के बाद टू आता है, तो इसका मतलब इस वाले में मिस्टेक है यहाँ पे, ऑप्शन सी में। Spot the error next, she got hurt when the transistor in the hand explodes. अच्छा, यहाँ पे तो एक साफ दिख रहा होगा अगर थोड़ी सी ग्रामर की नॉलेज होगी, सी के साथ यहाँ पे सेकंड फॉर्म यूज हुई है, तो पूरे सेंटेंस में सेकंड फॉर्म यूज होगी, एक्सप्लोड नहीं आ सकता, एक्सप्लोडेड आएगा,
Could you find a way to let me down slowly?
exploded, Exploded आएगा इस वाले में। थोड़ी कॉल आ गई थी, तो इस वाले में एक्सप्लोडेड आएगा इस वाले में। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन आज का। Was it him who got injured in the accident. अच्छा, ये तो सिंपल है, वॉज इट ही आता है, वॉज इट हिम। कभी भी इसमें हमारा जो प्रोनाउन है वो ए वाला प्रोनाउन की फॉर्म यूज नहीं होती, हम इसमें वॉज इट ही या was it I, was it you, इस तरह से यूज करते तो हिम नहीं आएगा, इसमें वॉज इट ही आएगा। ओके, उम्मीद करता हूँ इन 10 क्वेश्चंस में आपको मजा आया होगा, कुछ सीखने को मिले होंगे। आगे भी हम इस तरह की वीडियोज लेके आते रहेंगे देख-, आपके लिए, तो तब तक के लिए एंजॉय कीजिए इस वीडियो को। Good night.